जय हिंद दोस्तों। तारीख थी 22 अप्रैल। उस दिन कुछ एक ऐसी घटना हुई जिसने सभी लोगों के, मतलब मैं कहूँगा, ध्यान अपनी ओर खींच लिया। Nagpur की ये घटना थी। एक rss के स्वयंसेवक थे narayan dabhadkar। इनकी एज करीब 85 इयर्स थी। ये हॉस्पिटल में एडमिट थे। इनको मतलब जो पर्याप्त जिस तरीके से इनको ट्रीटमेंट मिलना चाहिए था उस तरीके से ट्रीटमेंट मिल रहा था। फिर उन्होंने देखा कि एक शख्स था जिसको कि बेड की आवश्यकता थी, लेकिन उसको बेड मिल नहीं रहा था। उसकी एज काफ़ी कम थी उनसे। तो ये देखते हुए उन्होंने कहा कि मैं तो अपनी ज़िंदगी जी चुका हूँ, अब इस बच्चे को अपनी आप बेड दे दीजिए, क्योंकि मेरा जो होना था, मैं जितना जीना चाहता था मैं जी चुका हूँ। और उसके ठीक 3 दिन बाद वो शांत हो गए, मतलब उन्होंने मृत्यु को गले लगा लिया। इस तरीके की ये घटना सामने आई जिसने कि पूरे, जिसको पूरे देश ने देखा भी, सराहा भी और ये भी कहा कि भाई कितना बड़ा दिल वाला इंसान था ये। ठीक है, ये सब चीज़ें हो गई, ख़त्म हो गई। 22 अप्रैल के आसपास की ये घटना थी। लेकिन उसके बाद मीडिया इसके अंदर आया कि भाई मीडिया को तो हर चीज़ के अंदर कुछ ना कुछ चाहिए कि भाई हमें तो कुछ गलत चीज़ मिल जाए तो हम लोगों को दिखा पाएँ। तो दो न्यूज़पेपर या दो, दो न्यूज़ एजेंसीज थी जिन्होंने इसकी फैक्ट चेकिंग शुरू करी। अब आज की डेट में फैक्ट चेक का इस्तेमाल हम इसलिए करते हैं कि हम फेक न्यूज़ या फिर प्रोपेगेंडा वाली न्यूज़ को बस्ट कर सकें। लेकिन आज की डेट में फेक, फेक न्यूज़ का ही इस्तेमाल इन दोनों चीज़ के लिए हो चुका है कि भाई फेक न्यूज़ का इस्तेमाल हम फेक न्यूज़ को फैलाने के लिए भी कर सकते हैं और प्रोपेगेंडा चलाने के लिए भी कर सकते हैं, भले ही शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम के लिए, लेकिन कर तो सकते ही हैं। अब इसको लेकर एक कोई व्यक्ति था, नाम नहीं ले रहा हूँ, लेकिन उसने कुछ ट्वीट कर दिया एक, एक अनवेरीफाइड वीडियो को देखते हुए कि भाई देखिए ये जो पूरी खबर थी ये तो गलत है, बल्कि ऐसा कुछ हुआ ही नहीं है, सिर्फ एक प्रोपेगेंडा फैलाया जा रहा है। उसी व्यक्ति ने हालांकि बाद में उस न्यूज़ एजेंसी से ये कहा कि भाई आपने जो वीडियो डाला है, आपने जो मेरे ट्वीट का रेफरेंस लेते हुए जो पूरा आर्टिकल बनाया है वो दरअसल गलत है, मैं अपना ट्वीट डिलीट कर रहा हूँ, आप भी अपने उसको वेरीफाई कर लीजिए और उसके बाद प्रॉपर स्टेप लीजिए। इस तरह की पूरी बात सामने है। अब हम पूरा आर्टिकल समझते हैं जिससे कि समझ में आएगा क्या हुआ था और किस तरीके से इसके ऊपर गिद्ध की तरह लोग बैठे थे। लगातार बढ़ती हुई महामारी के बीच दो अखबारों ने अपने संसाधनों को rss के एक मृत 85 वर्षीय स्वयंसेवक के परिवार को झूठा साबित करने में लगा दिया। आगे बढ़ने से पहले भविष्य के प्रत्येक संदर्भ के लिए भारतीय मीडिया के नैतिक दायित्व को ध्यान में रखा जाए। महाराष्ट्र में जहां इस समय मतलब कोविड के मारे इतनी हाहाकार मची हुई है कि सरकार ठीक से इस चीज़ को हैंडल नहीं कर पा रही, वैक्सीनेशन प्रोग्राम के बारे में कुछ समझ में नहीं आ रहा है, अस्पतालों की स्थिति बद से बदतर होती जा रही है, वहीं जो पावरफुल लोग हैं उनको तुरंत बेड मिल जा रहा है। इस तरह की घटनाओं के बीच में Nagpur से जो एक खबर सामने आई थी जहां पे कि एक rss के स्वयंसेवक जो थे उन्होंने अपना बेड किसी दूसरे व्यक्ति को दे दिया था। इसके 3 बाद नारायण काका की मृत्यु हो गई थी। rss के स्वयंसेवक के इस त्याग को फेक बताने के लिए पहले अखबार ने एक, एक एक्टिविस्ट ने आ, के बयान के आधार मानते हुए एक खबर प्रकाशित की। इस एक्टिविस्ट ने किसी दूसरे अस्पताल से जानकारी जुटाई थी, वहां ऐसा कोई मरीज था या नहीं। ऐसी ही दूसरी खबरों ने उस अस्पताल के डॉक्टर के बयान को ही घुमा दिया जहां नारायण काका भर्ती थे। इस रिपोर्ट के कथित तौर पर डॉक्टर द्वारा ये कहा गया कि वो अथवा उसका स्टाफ नारायण काका द्वारा अपने बेड किसी अन्य मरीज को दिए जाने के समय वहां पर मौजूद नहीं था। मतलब उन लोगों ने ये चीज़ नहीं सुनी।
इसका अप्रत्यक्ष रूप से यही अर्थ निकला निकलता है कि डॉक्टर और नर्सिंग स्टाफ को मरीजों और उनके परिजनों की बातचीत पर पूरी नज़र बनाए रखनी चाहिए और वहीं आसपास उनके भटकते रहना चाहिए। मतलब निजता तो कोई चीज़ होती ही नहीं है। इन दोनों रिपोर्ट में से कोई भी रिपोर्ट ये साबित नहीं कर सकती कि नारायण काका परिवार झूठ बोल रहा है, लेकिन ये सही है कि लोकसत्ता द्वारा प्रकाशित फेक न्यूज़ और द इंडियन एक्सप्रेस के प्रोपेगेंडे पर आधारित खबर के माध्यम से सेक्युलर और लिबरल इकोसिस्टम आरएसएस उसके कार्यकर्ताओं और उनके परिवारों को बदनाम करने का कार्य करेगा। सीधी सी बात है। इस घटना से दो बातें सामने आती हैं। पहली ये कि फैक्ट चेकिंग अब फेक न्यूज़ और प्रोपेगेंडा फैलाने का एक नया माध्यम बन चुकी है। दूसरी ये कि मीडिया किसी भी संघी अथवा एक प्रखर हिंदू पहचान वाले व्यक्ति द्वारा किए गए भले कामों को भी नकारने के लिए अत्यंत आतुर रहता है। और ये चीज़ हमने एक बार नहीं कई बार देखी है कि अगर इस सेगमेंट से कोई चीज़ निकल कर सामने आती है तो उसको हम किस तरीके से गलत बोल सकते हैं, गलत सिद्ध कर सकते हैं, इसके ऊपर पूरा ध्यान देना है। इसके पीछे कारण है एक विचारधारा जो हिंदू धर्म को बुरा और अन्यायपूर्ण मानती है और ये विश्वास करती है कि हिंदू धर्म ही भारत के अंदर सभी समस्याओं की जड़ है। आधिकारिक, अधिकार अधिकतर पत्रकार इसी विचारधारा के सिपाही हैं। हालांकि ये पत्रकार हिंदू धर्म पर सीधा हमला नहीं करते, किंतु वो संघियों और हिंदू समूहों के अच्छे कार्य को भी नज़रअंदाज करके उन पर भी अपना प्रोपेगेंडा लगातार चलाते रहते हैं। और ये हम लोग पिछले काफ़ी समय से देखते हुए आ रहे हैं। मतलब आप अभी की जो भारत की स्थिति देखेंगे तो हर जगह सिर्फ आपको चिताएं जलती हुई दिखेंगी, कभी भी आपको किसी कब्रिस्तान की फ़ोटो नहीं दिखेगी या किसी शमशान की फ़ोटो नहीं दिखेगी, बस हमेशा चिताएं जलती हुई दिखेंगी, क्योंकि उससे व्यूज़ अच्छे आते हैं। सीधी सी बात ये है। अभी गेटी इमेजेस का भी पूरा कांड सामने है, किस तरीके से वो इन्हीं चिताओं की तस्वीरों को तेईस तेईस हज़ार में बेचने का काम कर रहे हैं विश्व मीडिया में। जाहिर सी बात है, अब ये कोई अपना ही कर रहा होगा, कोई भारतीय ही तो बेच रहा है इन फोटोज़ को। एजेंडा एक ही है, हिंदू समाज को कमज़ोर बनाना, क्योंकि एक कमज़ोर समुदाय एक आसानी से विजय प्राप्त की जा सकती है। इसी उद्देश्य के लिए संघीय और हिंदू समूह जैसे शब्दों का उपयोग किया जाता है। आरएसएस और उसके स्वयंसेवकों को बदनाम करने के अलावा, जैसा कि उन्होंने नारायण काका के मामले में किया, मीडिया हमेशा से ही यही प्रयास करता है कि हिंदू समूह के किसी मूर्खतापूर्ण अथवा अस्वीकार्य कारणों के कारण उनको खबरों में लाया जाए। जब भी आरएसएस अथवा हिंदू समूह किसी भी प्रकार का अच्छा कार्य करता है तो उसे इसी तरीके से खबरों में ढाला जाता है। अब ये जो खबर सामने आई और जिस तरीके से इसकी पुष्टि हुई, ये आप सभी की आंखें खोलने के लिए काफ़ी है कि किस तरीके से मीडिया अपना प्रोपेगेंडा चलाता है और क्यों आपको हर एक खबर को वेरीफाई करना ही चाहिए जिसको कि आप अपने दिमाग में फीड करके किसी और को बत बोलने जा रहे हो, क्योंकि हो सकता है आप जाने अनजाने में ही सही लेकिन फेक न्यूज़ फैला रहे हैं। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद।